नमस्कार वीआईपी इंडिया में आपका स्वागत है। आज के हिंदी ऑडियो आर्टिकल में D.El.Ed शिक्षा दिग्दर्शन द्वितीय सेमेस्टर वर्तमान भारतीय समाज और प्रारंभिक शिक्षा से अध्याय तेरह, विद्यालय और समुदाय अध्याय है। तो इसके बारे में आज चर्चा होगा, विद्यालय और समुदाय का अटूट संबंध। तो ऐसे ही ऑडियो आर्टिकल सुनने हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। विद्यालय और समुदाय का अटूट संबंध के बारे में जान लें। मनुष्य एक समाज, सामाजिक प्राणी है। शिक्षा उसे समुदाय का कुशल सदस्य बनाती है। सतत शिक्षा के द्वारा व्यक्ति अपना अधिकतम विकास करता हुआ समाज की सामाजिक, आर्थिक या नैतिक आवश्यकताओं को समझता है और उनकी पूर्ति के लिए प्रयास करता है। इस प्रक्रिया के द्वारा समुदाय का निरंतर विकास होता रहता है। इसके आदर्शों की रक्षा होती है तथा नवीन मूल्यों का विकास भी होता है। इसी उद्देश्य की पूर्ति के लिए समुदाय ने विद्यालयों की स्थापना की थी। चीरकला में ही विद्यालय सामाजिक सभ्यता की संस्कृति की रक्षा करते रहे हैं तथा उन्हें भावी नागरिकों तक पहुंचाते रहे हैं। विद्यालय की सुविधाओं के अभाव में बालकों को उन सारी सुविधाएँ से वंचित रह जाना होगा। शिक्षालय समाज की जटिलता को सरल रूप में छात्र के सम्मुख प्रस्तुत करता है। समाज के रीति रिवाजों, परंपराओं, आदर्शों आदि में आवश्यक संशोधन करता है और उनका विकास करता है। समाज इसके बदले विद्यालयों का संरक्षण करता है और उन्हें संपन्न करता है। इस प्रकार हम देखते हैं कि समुदाय और विद्यालय दोनों एक दूसरे से अभिन्न रूप में से संबंध हैं। दोनों एक दूसरे के पूरक और पालक हैं। जनतंत्र में शिक्षा प्राप्त करना प्रत्येक व्यक्ति का जन्मसिद्ध अधिकार स्वीकार कर लिया है। अतः जनतांत्रिक व्यवस्था में विद्यालयों की कर्तव्य समुदाय के प्रति और समुदाय के कर्तव्य विद्यालय के प्रति और गुरुतर हो गया है। समुदाय विद्यालय में यह आशा करता है कि वह छात्रों में कुशल नागरिकता के गुणों का विकास करे, छात्रों की जनतंत्रीय समाज के अनुकूल आचरण में संबंधित सिद्धांतों से परिचित कराए और उनमें उपयुक्त कौशल का अभ्यास करा दें। यदि छात्रों को सामाजिक जीवन का सच्चा प्रशिक्षण देना है तो विद्यालय को एक जनतंत्रीय समाज के रूप में संगठित करना आवश्यक होगा। आज यह बात शब्दों, यह बात शब्दों में कही जा सकती है कि विद्यालय को समुदाय का ही लघु रूप होना चाहिए।
विद्यालय का पाठ्यक्रम सामाजिक संस्थाओं पर आधारित होना चाहिए। विद्यालय जीवन में ही छात्रों की भावी सामाजिक स्थिति का अभ्यास करा देना चाहिए। इन आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए विद्यालय और समाज एक दूसरे के निकट आना और विद्यालय का समुदाय के रूप में संगठित होना आवश्यक है। यह भी आवश्यक है कि समुदाय विद्यालय का सहयोग करे और विद्यालय अपने कार्यक्रम इस प्रकार नियोजित करे कि उसे समुदाय का पूर्ण सहयोग प्राप्त हो सके। अगला है विद्यालय समाज का लघु रूप। तो इसमें का एक प्रश्न बीटीसी 2016 में आया था, विद्यालय समाज का लघु रूप है, इसको स्पष्ट कीजिए। तो विद्यालय समाज का लघु रूप है, इसके बारे में जान ले कैसे। वास्तव में यदि देखा जाए तो विद्यालय एक परिवेश प्रदान करता है जिसमें विद्यालय विभिन्न वर्गों, जातियों एवं संप्रदाय के व्यक्ति एक दूसरे के साथ रहते हैं, उनके साथ अंततः क्रिया करते हैं, वह उन्हें समझने का प्रयास करते हैं। यदि विद्यालय परिवेश बालक को सकारात्मक दिशा में कार्य करने के लिए उन्मुख करता है तो निसंदेह ही समाज का परिवेश भी सकारात्मक गतिविधियों को प्रेरित करेगा। इसी कारण विद्वान लोग यह मानते हैं कि विद्यालय समाज की प्रतिबिंब होता है। कुछ लोगों का तो यहाँ तक कहना है कि यदि आप किसी देश की स्थिति तथा प्रगति के बारे में जानना चाहते हैं तो वहाँ की फैक्ट्रियों, इमारतों, कल कारखानों में को मत देखिए, वरन आप वहाँ की विद्यालयों को देखिए और निर्णय कीजिए कि वह कल क्या थे और आज क्या हैं तथा इस काल और आज के मध्य उनमें क्या परिवर्तन तथा सुधार आया है। यदि विद्यालय सुधार की ओर उन्मुख है तो आप निसंदेह ही यह कह सकते हैं कि समाज भी प्रगति की ओर उन्मुख हुआ है। और यदि विद्यालय की प्रगति में कहीं ठहराव आ गया है तो समझ लीजिए उस समाज की प्रगति में भी ठहराव आ गया है। आगे क्या कहते हैं, विद्यालय को समाज का लघु रूप मानने में प्रगतिशील विचारकों की महत्वपूर्ण स्थान है। जॉन डेवी ने क्या कहा है इसके बारे में? जॉन डेवी ने विद्यालय को एक सामाजिक संस्था के रूप में स्वीकार करते हुए यह कहा कि जिस प्रकार शरीर को कायम रखने हेतु भोजन की आवश्यकता होती है, उसी प्रकार समाज को अस्तित्व को बनाए रखने के लिए शिक्षा की आवश्यकता होती है। इसके लिए शिक्षा के महत्वपूर्ण साधन के रूप में विद्यालय की आवश्यकता होती है। यह संस्था बालकों को उन सामाजिक क्रियाओं में प्रशिक्षित करती है तो वर्तमान सामाजिक जीवन में प्रचलित है।
ड्यूवी क्या कहते हैं? ड्यूवी का कथन है कि विद्यालय एक सामाजिक संस्था है, शिक्षा एक सामाजिक प्रक्रिया है और इस नाते विद्यालय सामान्यतः सामुदायिक जीवन का यह स्वरूप है, जिसमें वे समस्त साधन केंद्रित होते हैं जो बालक को प्रजाति का पैतृक संपत्ति में अपना भाग प्राप्त करने तथा उसे अपनी शक्तियों को सामाजिक हितों के लिए उपयोग में लाने हेतु तैयार करते हैं। आगे है विद्यालय के सामाजिक पक्ष को सभी व्यक्ति इस कारण भी स्वीकार करते हैं कि चूँकि हम शिक्षा की एक सामाजिक प्रक्रिया के रूप में स्वीकार करते हैं और जब हम यह कहते हैं कि शिक्षा की एक सामाजिक क्रिया है तो निसंदेह ही उन क्रिया को संचालित करने एक सशक्त माध्यम के रूप में विद्यालय को भी सामाजिक संस्था के रूप में उभरना होगा। अब आते हैं अति लघु प्रश्न में। विद्यालय और समुदाय का संबंध अटूट कैसे है? मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है, शिक्षा उसकी, उसे समुदाय का कुशल सदस्य बनाती है। सतत शिक्षा के द्वारा व्यक्ति अपना अधिकतम विकास करता हुआ समाज की सामाजिक, आर्थिक या नैतिक आवश्यकताओं को समझता है और उनकी पूर्ति के लिए प्रयास करता है। इस प्रक्रिया के द्वारा समुदाय का निरंतर विकास होता रहता है, उसके आदर्शों की रक्षा होती है तथा नवीन मूल्यों का विकास भी होता है। इसी उद्देश्य की पूर्ति के लिए समुदाय के विद्यालयों की स्थापना की गई थी। अब आते हैं जॉन डेवी के अनुसार विद्यालय की आवश्यकता बताइए। तो जॉन डेवी विद्यालय की आवश्यकता के बारे में क्या कहते हैं? विद्यालय को एक सामाजिक संस्था के रूप में स्वीकार करते हैं। यह कहा कि जिस प्रकार शरीर को कायम रखने के लिए भोजन की आवश्यकता होती है, उसी प्रकार समाज के अस्तित्व को बनाए रखने के लिए शिक्षा की आवश्यकता होती है। इसके लिए शिक्षा के महत्वपूर्ण साधन के रूप में विद्यालय की आवश्यकता होती है। यह जॉन डेवी का कथन है। लास्ट प्रश्न है, विद्यालय एक सामाजिक संस्था है, कैसे? विद्यालय एक सामाजिक संस्था है, शिक्षा एक सामाजिक प्रक्रिया है और इन नाते विद्यालय समानतः समुदाय जीवन का यह स्वरूप है। धन्यवाद इस ऑडियो आर्टिकल को सुनने के लिए। ऐसे ही ऑडियो आर्टिकल सुनने हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। धन्यवाद।